Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में भारत के कुछ प्रसिद्ध झीलों के बारे में जानेंगे। So let us start. Wular lake, ये भारत के Jammu Kashmir केंद्र शासित राज्य में स्थित बृहत्तम ताजे पानी की झील है। ये Jhelum नदी पर निर्मित गोखुर झील का उदाहरण है। दूसरी है डल झील। ये Srinagar में स्थित ताजे पानी की झील है। यह झील आठ किलोमीटर लंबी और तीन किलोमीटर चौड़ी है। कई स्थानों में दलदल होने के कारण यह कम गहरी है। तीसरी है शेषनाग झील। ये एक अल्पाइन ऊंचाई वाली oligotrophic झील है। भारतीय केंद्र शासित प्रदेश में Kashmir घाटी के अनंतनाग जिले में Pahalgam के 23 किलोमीटर की दूरी पर स्थित अमरनाथ गुफा तक जाती है, जो 3590 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पेंगोंग त्सो झील, ये भारत के लद्दाख से तिब्बत तक पहुंचती है और इसकी ऊंचाई लगभग 4500 मीटर है। यह 134 किलोमीटर लंबी है। अब जानते हैं Rajasthan की कुछ प्रमुख झीलों के बारे में। पहला सांभर झील। ये झील Rajasthan के Jaipur से 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित भारत का अंतःस्थलीय बृहत्तम खारे पानी की झील है। भारत के 60 परसेंट नमक की आपूर्ति इसी से होती है। दूसरा देबर झील। ये Rajasthan के उदयपुर में स्थित खारे पानी की झील है। ये भी नमक उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। यह भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है और इसे सत्रहवीं शताब्दी में उदयपुर के राजा द्वारा बनवाया गया था। तीसरा है Panchabhadra झील। ये Rajasthan के बाड़मेर जिले में स्थित खारे पानी की झील है। वर्षा की कमी के कारण इस झील से नमक निकालने में कठिनाई होती है। चौथा है नक्की झील। ये झील माउंट आबू का एक सुंदर पर्यटन स्थल है। मीठे पानी की यह झील जो Rajasthan की सबसे ऊंची झील है, यह सर्दियों में अक्सर जम जाती है। Loktak झील। यह उत्तर पूर्वी राज्य मणिपुर में स्थित एक मीठे पानी की झील है। यह अपनी सतह पर तैरते हुए वनस्पति और मिट्टी से बने द्वीपों के लिए प्रसिद्ध है, जिन्हें कुंदी कहा जाता है। झील का कुल क्षेत्रफल लगभग 270 वर्ग किलोमीटर है। झील पर सबसे बड़ा तैरता हुआ द्वीप केबुल लामजाओ है, जो एक राष्ट्रीय पार्क भी है। इसका क्षेत्रफल 40 वर्ग किलोमीटर है और इस झील पर जल विद्युतीयन केंद्र भी है। चिल्का झील। ये झील उड़ीसा प्रदेश में स्थित है। यह भारत की सबसे बड़ी और विश्व की दूसरी सबसे बड़ी समुद्री झील है। ये खारे पानी की बड़ी लैंगून झील है और झींगा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कोलेरू झील। ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये झील कृष्णा गोदावरी डेल्टा के मध्य ताजे पानी की झील है और ये प्रवासी पक्षियों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है।
पुलिकट झील, ये आंध्र प्रदेश के तट पर स्थित खारे जल की लैंगून झील है। ये समुद्र से बालू की भित्ति द्वारा अलग होने से बनी है। वेबनाथ झील, ये केरल तट पर स्थित खारे जल की लैंगून झील है। इसी झील में वेलिंगटन द्वीप है, जहाँ पर राष्ट्रीय नौकायन प्रतियोगिताएँ होती हैं। भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H four seven A Wellington द्वीप पर ही है। सास्थम कोट्टा झील, ये केरल के कोल्लम जिला में स्थित है और ये ताजे पानी की झील है। अष्टमुदी झील, ये केरल के कोल्लम जिला में स्थित लैंगूर झील है, जिसकी आठ शाखाएँ हैं। रामसर समझौते द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि घोषित किया गया है। लोनार झील, महाराष्ट्र में बुल्ढाना जिले में स्थित उल्का गिरने से ये झील बना है और ये खारे पानी की झील है। कभी-कभी इस झील का पानी रासायनिक तत्वों के कारण रंग बदलता है। रेणुका झील, ये हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले में स्थित है। ये एक मीठे पानी की झील है और यहाँ पर चिड़ियाघर भी स्थित है। सूरजताल झील, ये हिमाचल प्रदेश में बारालाचा दर्रे के निकट स्थित ताजे पानी की झील है। ये विश्व की इक्कीसवीं, भारत की तीसरी और हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची झील है। चंद्रताल झील, यह हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। ये हिमालय पर लगभग 4300 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता और मीठे पानी के लिए प्रसिद्ध है। लाहौल व स्पीति को जोड़ने वाला कुंजुम दर्रा इसी के द्वारा निर्मित है। तवावोहर झील, ये मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। इसे नर्मदा नदी पर बांध बनाकर बनाया गया है। सोंगमो झील, यह सिक्किम के गंगटोक जिले में स्थित है। ये एक ताजे पानी की झील है। चो ल्यामो झील, यह सिक्किम के उत्तरी भाग में स्थित है। ये 18,000 फीट की ऊंचाई पर स्थित है, जो भारत की सबसे ऊंची झील है। तीस्ता नदी का उद्गम यहीं से होता है। चेम्बरमबक्कम झील, ये तमिलनाडु में स्थित है और इसी झील से अडियार नदी उद्गमित होती है। वीरानम झील, ये दक्षिण भारत में तमिलनाडु राज्य के कुड्डालोर जिले में स्थित है। ये एक कृत्रिम झील है। यह पानी के जलाशयों में से एक है, जहाँ से चेन्नई शहर को पानी की आपूर्ति की जाती है। रूपकुंड झील, ये उत्तराखंड के मध्य हिमालय में स्थित है और ये एक ताजे पानी की प्राकृतिक झील है। सात ताल झील, यह उत्तराखंड के कुमाऊं प्रखंड में झीलम ताल नगर के निकट कई झीलों का समूह है, जो प्रवासी पक्षियों के लिए जानी जाती है। भीमताल झील, यह उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित है। ये एक मीठे पानी की झील है, जिसके केंद्र में एक छोटा सा द्वीप भी है। ये राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन के लिए जानी जाती है। नैनीताल lake, ये उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित है। इस सुंदर झील में नौकायान का आनंद लेने के लिए लाखों देशी विदेशी पर्यटन यहाँ आते हैं। गुजरात का नल सरोवर झील, ये अहमदाबाद में स्थित है और मुख्य रूप में सर्दियों व बसंत में प्रवासी पक्षियों के लिए जाना जाता है। यह गुजरात में सबसे बड़ा आर्द्र भूमि पक्षी अभयारण्य है। इसे 1969 में पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था। गोवा का मायम झील, ये झील टूरिज्म के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तो ये थी भारत की प्रसिद्ध झीलों से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.